आइए आज हम लोग स्टडी करेंगे प्रश्न संख्या 11। कह रहा है 200 वोल्ट संभरण यानी सप्लाई से एक 500 पिकोफैरेड के संधारित्र को आवेशित किया जाता है, फिर इसको संभरण यानी सप्लाई से वियोजित कर देते हैं, मतलब हटा देते हैं, सप्लाई बंद कर देते हैं, तथा एक अन्य 600 पिकोफैरेड वाले अनावेशित संधारित्र से जोड़ देते हैं। इस प्रक्रिया में कितनी ऊर्जा का ह्रास होता है? यहाँ पर देखिए 600 पिकोफैरेड है, गलत लिख दिया है, इंग्लिश वाले बुक में सही होगा। दोनों 600 है, ये भी 600 है और बाद में 600 से जोड़ा जाता है। तो हिंदी वाले में गलतियाँ थोड़ा ज़्यादा हैं, तो इसलिए समझ समझ के पढ़ना है। तो कुल मिलाकर के 200 वोल्ट की सप्लाई है, उससे 600 पिकोफैरेड के संधारित्र को पहले चार्ज किया जाता है, फिर सप्लाई हटा देते हैं, फिर 600 पिकोफैरेड से उसको जोड़ देते हैं। तो कह रहा है कि एनर्जी का लॉस कितना होगा। तो पहले जो ऊर्जा है और अंतिम ऊर्जा निकाल लें, तो पहली ऊर्जा में अंतिम ऊर्जा घटा दें तो जितने का अंतर आएगा वही ऊर्जा ऊष्मा के रूप में ह्रास यानी लॉस हो गई है। तो इस प्रकार से हम लोग समझेंगे। तो पहले इसमें कितनी ऊर्जा संचित हुई, 600 पिकोफैरेड जो 200 वोल्ट सप्लाई से जोड़ा गया है। तो देखिए संधारित्र की धारिता C1 600 picofarad है, इसको फैरेड में बदलेंगे तो 10 की घाते माइनस बारह का गुणा कर देंगे, क्योंकि 1 पिकोफैरेड बराबर 10 की घाते माइनस बारह फैरेड होता है। सॉल्व किया तो आ गया six into ten power minus ten farad. अब इसमें 200 वोल्ट सप्लाई से इसको जोड़ा गया है तो V1 हो गया हमारा संभरण वोल्टता यानी सप्लाई वोल्टेज कितना हो गया 200 वोल्ट। अब देखिए जब इसको जोड़ा गया तब इसमें कितनी ऊर्जा संचित हुई, तो माना आरंभिक संग्रहित स्थितिज ऊर्जा कितनी है U1। अब देखिए जो हमारा संधारित्र होता है उसकी प्लेटों के बीच जो ऊर्जा संचित होती है वो स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित होती है, और वो भी स्थिर वैद्युत ऊर्जा होती है, स्टैटिक इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी। तो इसका फार्मूला होता है U equal to, तीन फार्मूले थे, अब चूंकि C और V दिया है तो हम वही वाला फार्मूला लगाएंगे। तो U equal to half C V square, तो U one equal to half C one V one square. तो ये U one आ गया हाफ, C one हमको दिया है, V दिया है V one, तो ये रखा गया तो आ गया 12 माइक्रो जूल सॉल्व करने पे U one. अब जो दूसरा हमारा संधारित्र है तो दूसरे संधारित्र की धारिता सी टू छः सौ पिको फैरेड है। फैरेड में बदले तो आ गया छः गुणे दस घात माइनस टेन फैरेड। अब देखिए दूसरा संधारित्र जब हम जोड़ते हैं पहले से तो सप्लाई को हटा देते हैं। तो ज़ाहिर सी बात है कि सप्लाई को हटा देंगे तो वोल्टेज का मतलब नहीं रहेगा। और जब दूसरे संधारित्र को जोड़ा जाता है तो जोड़ने से पहले उसके अंदर कोई भी आवेश नहीं है, कोई भी आवेश उसमें नहीं है। तो Q2 हमारा कितना है? ज़ीरो। तो दूसरे संधारित्र का आवेश, ये देखिए धारिता गलत लिखा है, आवेश Q2 two equal to zero हो गया। अब पहले संधारित्र पर कितना आवेश हुआ? तो पहले संधारित्र पर देखिए एक चीज ये समझिए कि ये निकाल क्यों रहा है ऐसा, तो ऐसा इसलिए निकाल रहा है कि जब हम आवेश एक संधारित्र पहले 200 वोल्ट सप्लाई से चार्ज कर लिया गया, अब सप्लाई को हटा दिया गया, अब पहले संधारित्र को दूसरे संधारित्र से जोड़ रहे हैं तो क्या क्या बटेगा? Q equal to C V होता है, तो C तो हमारा कांस्टेंट है, तो आवेश बटेगा और विभव बटेगा, तो आवेश का बंटवारा होगा। तो जब जोड़ा नहीं गया है तो दूसरे संधारित्र पर यानी दूसरे कैपेसिटर पर आवेश कितना है? Q two equal to zero है। अब उसको जब जोड़ा जाएगा तो दोनों में बराबर बराबर आवेश बटेगा, क्योंकि दोनों की धारिता इक्वल है और दोनों में विभव भी बराबर बराबर बटेगा, क्योंकि Q equal to C V होता है और C constant है, तो Q अगर आधा होगा तो V को आधा होना पड़ेगा, क्योंकि धारिता को कांस्टेंट रखना। पीछे NCERT में एक उदाहरण में क्वेश्चन भी दिया गया था, उसको हम लोगों ने किया है। तो यहाँ पर देखिए पहले संधारित्र पर कितना आवेश है, तो Q one equal to C one V one, तो ये Q one equal to आ गया, सी वन पता है छः गुणे दस घाते माइनस टेन और वी वन है हमारा दो सौ वोल्ट, तो ये कूलाम में आएगा हमारा आवेश। तो Q1 आ गया बारह गुणे दस घाते माइनस आठ कूलाम। अब यही आवेश दो संधारित्रों में बटेगा, तो ज़ाहिर सी बात है दोनों 600 पिको फैरेड के हैं, तो दोनों में आधा आधा बटेगा, तो ये आधा हो जाएगा। तो देखिए आधा डायरेक्ट हम कह सकते हैं, ये आप सॉल्व कर सकते हैं। तो जब पहले संधारित्र को दूसरे अनावेशित संधारित्र यानी जिसमें पहले आवेश जीरो है जब जोड़ा नहीं गया है से जोड़ दिया जाता है तो, तो आवेश दोनों संधारित्रों पर बराबर बांटा जाता है। वही चीज देखिए लिख दिया। तो जोड़ने पर प्रति यदि प्रत्येक संधारित्र पर आवेश Q है तो Q बराबर दोनों पर आवेश बटे दो कर दें तो दोनों पे कितना आवेश है आ जाएगा।
तो Q1 one plus Q two बटे टू, तो Q1 बारह गुणे दस घाते माइनस आठ है, Q2 पर कोई आवेश नहीं है तो ज़ीरो बटे दो, तो ये आ गया Q बराबर छः गुणे दस घाते माइनस टू कूलाम, ये आवेश आ गया। अब ये दोनों संधारित्रों पे इतना आवेश रहेगा जब जोड़ा जाएगा। अब देखिए, यदि C1 पर अंतिम स्थिर वैद्युत ऊर्जा रह जाती है बराबर U2, तब अब देखिए यहाँ पर फिर से सही नहीं लिखा हुआ है, इसको लिखना चाहिए कि जो U2 है हमारा, मतलब जो दूसरा संधारित्र है उसमें उसमें कितनी ऊर्जा संचित होगी, तो उसमें कितनी ऊर्जा होगी, तो Q हमने निकाल लिया। अब Q पता है हमको और दूसरे आवेश की धारिता पता है, कैपेसिटेंस पता है दूसरे कैपेसिटर की, संधारित्र की, तो फार्मूला लगाएंगे U two equal to Q square upon two C. तीन फार्मूले थे, तो यहाँ चूंकि विभव पता था तो फार्मूला ये लगाया गया ऊर्जा निकालने के लिए, और यहाँ पर हमें आवेश पता है तो फार्मूला U to बराबर Q square upon two C लगाया जा रहा है। वैसे अगर विभव की बात करें तो चूंकि अब सप्लाई हटा दी गई तो उसकी बात ही नहीं करेंगे, तो Q2 हमने निकाला है तो Q square upon two C कर दिया। तो ये देखिए कॉमन विभव है, ये वो कॉमन आवेश है, ये पहले में भी है दूसरे में भी है, कॉमन निकल के आया है। अब चूंकि ये कॉमन है Q, तो ये पहले में भी होगा दूसरे में भी होगा। अब ये अलग बात है कि दोनों का संधारित्र की धारिता बराबर है तो बराबर बटा हुआ है, तो U two equal to हो गया। इसे लिखा है यदि C1 पर अंतिम स्थिर वैद्युत ऊर्जा रह जाती है बराबर U2, तो U2 बराबर half Q square upon two C लिखा हुआ है। तो कुल मिलाकर के C2 जो दूसरा संधारित्र है उसकी ये ऊर्जा है। इस लाइन पर ध्यान न दीजिए, हिंदी में बहुत गलत लिखा है। तो यहाँ पर U2 हो गया हाफ क्यू स्क्वायर, तो Q है छः गुणे दस घाते माइनस आठ का स्क्वायर बटे C हमारा छः गुणे दस घाते माइनस टेन है। तो ये U2 आ गया थ्री माइक्रोजूल, थ्री माइक्रोजूल आ गया। यदि प्रक्रम में ऊर्जा ह्रास U है, अगर ऊर्जा ह्रास U है मतलब ऊर्जा का लॉस होता है, तो U बराबर, जाहिर सी बात है कि पहले से दूसरे में ऊर्जा जा रही है तो जितनी पहले में होगी उससे कम जा पाएगी, पहुंचाने में कुछ ऊर्जा कार्य में या ऊष्मा के रूप में बन करके ह्रास हो जाएगा। तो जाहिर सी बात है कि U बराबर ज़्यादा में कम घटाएंगे तो प्रारंभिक में अंतिम घटाना पड़ेगा क्योंकि प्रारंभिक ज़्यादा है। तो ये U हो गया बारह गुणे दस घाते माइनस छः joule minus six into ten power minus six joule, तो ये U आ गया six into ten power minus six joule. अतः इस प्रक्रिया में ऊर्जा का ह्रास कितना होगा, six into ten power minus six joule.
अब देखिए इसको दूसरी विधि से भी सॉल्व किया है, तो दूसरी विधि क्या है <clears throat> उसको भी देख लेते हैं। तो देखिए द्वितीय विधि में ये कह रहा है कि हमको क्या करना है कि पहले जो संधारित्र है उसका विभव निकाल, उसकी स्थितिज ऊर्जा निकाल लेना है। ये U1 होना चाहिए था, ये गलत लिखा हुआ है, ये V लिख दिया है, U1 होना चाहिए। तो U1 equal to half C one V one square हो जाएगा। तो प्रारंभ में U1 बराबर हाफ सी वन हमारा six into ten power minus ten coulomb है और वी वन हमारा दो सौ है, तो दो सौ का स्क्वायर तो ये आ गया U1 बराबर बारह गुणे दस घात माइनस सिक्स जूल। ये देखिए ऊर्जा है, U1 होना चाहिए, गलती से भी लिख गया है, या कहीं कहीं पर स्थितिज ऊर्जा के लिए वी शब्द यूज किया गया है, लेकिन चूंकि यहाँ वोल्टेज है तो इसको अलग लिखना पड़ेगा, नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगा। तो हिंदी में गलतियाँ बहुत हैं तो समझ समझ के काम करना। तो ये हमें U1 प्राप्त हो गया, पहले जो संधारित्र है उसमें ऊर्जा। अब C2 हमें पता है six into ten power minus ten farad. अब देखिए चूंकि दूसरे संधारित्र को तो वोल्टेज से जोड़ा नहीं गया, वोल्टेज सप्लाई से जो तार है, तो दूसरे में विभव कितना है, वोल्टेज V2 बराबर जीरो। अब माना सम्मिलित विभव, तो सम्मिलित विभव मान लिया V है। अब दोनों संधारित्र को जब जोड़ा जाएगा तो ये हो जाएगा, दोनों को जब जोड़ देंगे वोल्टेज हटा करके, तो वहां पर क्या होगा, आवेश का बंटवारा होगा। तो आवेश का बंटवारा होगा तो Q1 plus Q2 बराबर क्या होगा, Q equal to C V होता है, तो C1 V plus C two V होगा। V हमने दोनों के लिए समान इसलिए रखा है क्योंकि जब सप्लाई हटा करके हम दोनों आवे संधारित्रों को जोड़ देंगे तो इस तरह जुड़ेंगे। एक संधारित्र ये है, मान लीजिए इसकी प्लस प्लेट है, यही ये माइनस प्लेट है, दूसरा संधारित्र ये है, इसकी प्लस प्लेट है माइनस। अब अगर ऐसे हम जोड़ दें इनको इस तरह से, तो दोनों का एक कॉमन विभव होगा, कॉमन विभव होगा। तो कॉमन विभव होगा जब दोनों का, तो जाहिर सी बात है कि ये कॉमन ही रहेगा V जो भी होगा यहाँ पर, तो इसलिए C one V plus C two V लिखा है हमने। तो ये हो जाएगा Q one plus Q two बराबर V common हो जाएगा C one plus C two.
अब जब ये जोड़े नहीं गए थे तब की बात है, जब अलग अलग रहेंगे तब, तो Q1 बराबर हो जाएगा, Q बराबर CV होता है तो C1 V1 plus C2 V2 हो जाएगा, बराबर V C1 plus C2। तो ये V हमारा कॉमन हो जाएगा, C1 V1 plus C2 V2 upon C1 plus C2। अब देखिए C1 V1 में C1 हमारा six into ten power minus ten है, V1 दो सौ वोल्ट सप्लाई प्लस, जब नहीं जोड़ा गया तो C1 हमारा C2 छः गुणे दस जाते माइनस दस है, और जब नहीं जोड़ा है तो विभव कितना है जीरो, तो जीरो रख दिया, अपान C1 plus C2, तो C1 ये है C2 ये है रख दिया। तो ये कॉमन विभव आ गया सौ वोल्ट, कॉमन विभव कितना आ गया सौ वोल्ट। अब यदि अंतिम वैद्युत ऊर्जा U2 है तब, अब अंतिम जो आएगी तो जैसे बात है कॉमन विभव दोनों के लिए है, दोनों संधारित्र के लिए। अब दोनों संधारित्र जो है हमारे कैसे जुड़े हैं, समांतर क्रम में जुड़े हुए हैं। तो अगर ये समांतर क्रम में जुड़ा हुआ है तो जाहिर सी बात है कि समान श्रेणी क्रम में संधारित्र की धारिता क्या होती है, one upon C equal to होता है one upon C one plus one upon C two. और समांतर क्रम में क्या होता है, C बराबर C one plus C two. तो ये देखिए चूंकि समांतर क्रम में है इसलिए U2 बराबर हाफ, अब पूरा कुल संधारित्र की धारिता, तो समांतर में है तो C one plus C two और कॉमन विभव है इनका V, तो we square. अब यहाँ पर देखिए तो U2 बराबर हो जाएगा हाफ C1 हमारा छः गुणे दस घाते माइनस दस प्लस सी टू छः गुणे दस घाते माइनस दस और V है सौ जूल, सौ का स्क्वायर। तो ये सॉल्व करने पे आ गया U2 बराबर छः गुणे दस घाते माइनस छः जूल। अब ये U2 जो है कॉमन है, जब दोनों को जोड़ा गया तब इतनी ऊर्जा निकल के आई दोनों को जोड़ने के बाद। अब स्थिर वैद्युत ऊर्जा में लॉस कितना हुआ, तो जो प्रारंभ में है उसमें अंतिम में घटा दें। प्रारंभ वाली ज़्यादा होगी, क्यों? क्योंकि जोड़ने के बाद जो पहले से दूसरे में ऊर्जा का ट्रांसफर हो रहा है, स्थानांतरण हो रहा है, तो उस प्रक्रिया में कुछ ऊर्जा खत्म होगी, क्योंकि तार में प्रतिरोध है, तो वहां से जाने में ऊर्जा का लॉस होगा। तो प्रारंभिक में अंतिम घटाया गया तो यह आ गया छः गुणे दस घाते माइनस छः जूल। प्रारंभिक हमने निकाला था, अंतिम इतनी आई है। प्रारंभिक देखिए बारह गुणे दस घाते माइनस छः जूल है, ये you one है, तो ये घटा के आ गया छः गुणे दस घाते माइनस छः जूल, मतलब इतनी ऊर्जा का, आधी ऊर्जा का लॉस हो जाएगा, समझ लीजिए। अतः इस प्रक्रिया में ऊर्जा का ह्रास कितना हुआ, छः गुणे दस घाते माइनस छः जूल, तो इतनी ऊर्जा का लॉस होगा।
अब देखिए हमारे पास आ जाते हैं अतिरिक्त अभ्यास प्रश्न। तो कह रहा है कि मूल बिंदु पर एक आठ माइक, एक आठ मिली कूलाम का आवेश अवस्थित है, मूल बिंदु पर रखा है। अब कह रहा है कि माइनस दो गुणे दस की घात माइनस नौ कूलाम के एक छोटे से आवेश को बिंदु P zero zero three centimetre, तो यक्स वाई जेड, इसका मतलब जेड एक्सिस में मूल बिंदु से तीन सेंटीमीटर पर पी पॉइंट है, से बिंदु R zero six centimetre nine centimetre, तो यक्स जीरो है, वाई में छः सेंटीमीटर वाई अक्ष में और जेड अक्ष में नौ सेंटीमीटर से होकर बिंदु क्यू बराबर जीरो चार सेंटीमीटर जीरो तक ले जाने में किया गया कार्य परिकलित कीजिए यानी कैलकुलेट कीजिए। अब क्यू बिंदु जो है वो जीरो एक्स एक्सिस में, जीरो जेड एक्सिस में, वाई एक्सिस में फोर सेंटीमीटर है। तो देखिए पी बिंदु में ये थ्री सेंटीमीटर जेड एक्सिस में है, आर बिंदु में छः सेंटीमीटर वाई एक्सिस में, नौ सेंटीमीटर जेड एक्सिस में, और क्यू हमारा फोर सेंटीमीटर वाई एक्सिस में है क्योंकि एक्स वाई जेड। तो अब ले तक ले जाने में कितना कार्य होगा, तो इसको निकालते हैं। तो सबसे पहले ये जो यह पी आर क्यू बिंदु दिए गए हैं इसको कैसे बनाना है, ये चीज अगर आपको समझ में आ जाए तभी आगे कुछ हो पाएगा। अगर ये बात समझ में नहीं आ रही तो आगे कर नहीं पाएंगे। तो इसको देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए फिगर बनाया गया, इसको यक्स एक्सिस माना गया है, इसको वाई एक्सिस माना गया है और इसको जेड एक्सिस माना गया है। तो यहाँ पर देखिए यक्स एक्सिस में कोई बिंदु नहीं है, यक्स एक्सिस में देखिए जीरो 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 यानी यक्स एक्सिस में कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पर देखिए यक्स एक्सिस में कोई बिंदु नहीं है ये लाइन का। अब देखिए पी बिंदु है जीरो जीरो थ्री, इसका मतलब X Y Z, Z axis में तीन सेंटीमीटर है। तो यहाँ से जेड एक्सिस हमारी ये है, तो ये तीन सेंटीमीटर पर ये पॉइंट आ गया, तो यहाँ पर तीन सेंटीमीटर होगा। अब क्यू देखिए जीरो फोर सेंटीमीटर जीरो यानी यक्स वाई जेड, तो यक्स और जेड जीरो जीरो है, वाई एक्सिस में फोर सेंटीमीटर, तो यहाँ से फोर सेंटीमीटर यहाँ पर पड़ेगा, तो यहाँ पर फोर सेंटीमीटर पर वाई बिंदु है, ये फोर सेंटीमीटर पर। अब आर जो है इसमें छः सेंटीमीटर और नौ सेंटीमीटर, यक्स जीरो है, वाई में छः सेंटीमीटर, तो इसका मतलब यहाँ से छः सेंटीमीटर जहाँ पर होगा वहाँ से एक अभिलंब डालेंगे यहाँ तक। देखिए गलत बता रहे हैं, यहाँ से एक अभिलंब डालेंगे छः सेंटीमीटर, तो वो पॉइंट यहाँ पर आएगा, क्योंकि वाई एक्स है, तो यहाँ से जब जेड से डालेंगे तो ये वाई अक्ष के समांतर ये लाइन होगी। इसको खींच के बता दे रहे हैं।
तो वाई अक्ष के समांतर जब होगी, ये मान लीजिए तो ये छः सेंटीमीटर पर होगी तो ये वाई अक्ष है, देखिए इसके समांतर है तो यानी वाई अक्ष से छः सेंटीमीटर पर यहाँ बिंदु बैठ रहा है। और ये जेड एक्सिस है, X Y Z, Z axis है तो जेड एक्सिस में नाइन सेंटीमीटर, अब ये जेड एक्सिस है, ये जो डेड जेड एक्सिस में नाइन सेंटीमीटर, तो यहाँ से हम चलेंगे, नहीं देखिए ये वाई जेड एक्सिस में ये नाइन सेंटीमीटर हो गया, यहाँ से नाइन सेंटीमीटर ये जेड एक्सिस में हो गया, और यहाँ से छः सेंटीमीटर, यहाँ से छः सेंटीमीटर होगा मान लीजिए ये, तो ये वाई एक्सिस में छः सेंटीमीटर चलेंगे तो ये बिंदु मिल गया, वाई एक्सिस में ये छः सेंटीमीटर चले तो ये बिंदु मिल गया, और जेड एक्सिस में नाइन सेंटीमीटर चले तो इस बिंदु से अभिलंब डाले तो ये बिंदु मिल गया। जहां पे ये काट रहे हैं ये बिंदु है आर, ध्यान दीजिए, और ये क्यू बिंदु वाई एक्सिस में चार सेंटीमीटर है तो ये चूंकि ये छः है तो छः से दो सेंटीमीटर इधर है, और यहाँ पर देखिए चूंकि ये बिंदु तीन सेंटीमीटर है और ये नौ सेंटीमीटर है तो यहाँ से देखिए ये छः सेंटीमीटर हो गया इतना, यहाँ से केंद्र बिंदु से ये तीन सेंटीमीटर हो गया। ये चित्र में उतना अच्छा नहीं दिखाई दे रहा, तो ये छः सेंटीमीटर ये तीन सेंटीमीटर तो ये पूरा नौ सेंटीमीटर हो गया जेड एक्सिस में। तो इस प्रकार से हम चित्र बनाएंगे। अब देखिए क्वेश्चन को सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। तो मूल बिंदु अब यहाँ से लेकर के यहाँ देखिए तीर का निशान लगाया है, तो यहाँ से यहाँ तक लाने में कितना कार्य करना पड़ेगा ये हमको बताना है। तो बहुत आसान है, अगर ये फिगर आप बना ले रहे हैं सही से तब। तो मूल बिंदुओं पर आवेश क्यू कितना है, आठ मिली कूलाम है। इसको कूलाम में बदलेंगे तो eight into ten to power minus three हो जाएगा, क्योंकि एक मिली कूलाम बराबर ten to power minus three coulomb, तो ten to power minus three का गुणा हो जाएगा। आर से होकर पी से क्यू तक ले जाने वाला आवेश क्यू जीरो बराबर minus two into ten to power minus nine coulomb. अब ये आर से होते हुए यहाँ पी से पी से चलना है, आर से होते हुए क्यू तक इस आवेश को ले जाया जा रहा है। मूल बिंदु पर आठ मिली कूलाम आवेश रखा है और यहाँ से निगेटिव चार्ज जो है ये इसको यहाँ से ले जा करके यहाँ तक ला रहे हैं। तो पूछ रहा है कितना कार्य करना पड़ेगा, तो क्यू जीरो हो गया minus two into ten power minus nine coulomb, इसको पी से आर से होते हुए लेकर के क्यू तक जा रहे हैं। अब देखिए पी की आरंभिक स्थिति अब P की आरंभिक स्थिति में क्या होगा, इसको R1 अगर मान लें तो X Y Z, X axis में आई कैप लिखते हैं, वाई एक्सिस में जे कैप और जेड एक्सिस में के कैप लिखते हैं। तो यहाँ पर जेड एक्सिस में तीन सेंटीमीटर है तो थ्री के कैप होगा, क्योंकि एक्स में आई कैप लिखते हैं, वाई में जे कैप लिखते हैं, जेड में के कैप। तो ये P की आरंभिक स्थिति आर वन कितने हो गई, थ्री के सेंटीमीटर, के कैप सेंटीमीटर। इसी प्रकार Q की अंतिम स्थिति आर टू कितनी हो गई, तो यहाँ Q पे देखिए जीरो चार सेंटीमीटर जीरो, यानी ये एक्स वाई जेड। तो Y पे है, Y पे आई जे के, तो J रहेगा तो जे कैप लिखेंगे, तो फोर जे कैप सेंटीमीटर, ये are to हो गई। तो आर वन हमारा कितना हो गया, थ्री सेंटीमीटर, यानी three into ten power minus two metre, और आर थ्री आर टू हो गया फोर सेंटीमीटर, यानी four into ten power minus two metre. अब यहाँ पर देखिए वेक्टर की बात है और यहाँ पर उसका परिमाण लिखा गया आर वन और are to. अब देखिए चूंकि स्थिर वैद्युत बल आरक्षी बल होता है, आरक्षी मतलब संरक्षी कंजर्वेटिव, तो जितने संरक्षी बल हैं यानी कंजर्वेटिव बल हैं, तो उनको जब हम सॉल्व करते हैं तो उसमें आरंभिक और अंतिम स्थिति केवल देखी जाती है, इनिशियल और फाइनल पॉइंट। कैसे वो इस स्थिति तक पहुंचा ये निर्भर नहीं करता है जो संरक्षी बल द्वारा जो कार्य किया जाता है उसमें निर्भर नहीं करता है कि उस स्थिति को हमने कैसे प्राप्त किया, केवल इस प्रारंभिक और अंतिम स्थिति पर निर्भर करेगा। इसीलिए केवल प्रारंभिक और अंतिम स्थिति ली जा रही है, ये और ये, आर वन और are to, तो इसको ध्यान देना। तो क्यू जीरो को ले जाने में किया गया कार्य पथ से स्वतंत्र है, क्योंकि संरक्षी बल द्वारा कार्य हो रहा है तो प्रारंभिक और अंतिम स्थिति पर केवल निर्भर करेगा, हम उस स्थिति तक कैसे पहुंच रहे हैं इस बात पर निर्भर नहीं करेगा। यहाँ से आर से और दूर से भी ले जाते, कहीं से ले जाते, कोई फर्क नहीं था। तो ध्यान देना इस बात को, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए अतः बिंदु आर की कोई प्रासंगिकता नहीं है, मतलब आर कहाँ है इससे कोई मतलब ही नहीं है, केवल ये प्रारंभिक बिंदु और अंतिम बिंदु से मतलब है। अतः अब देखिए यही NCERT पढ़ने से सिद्धांत यानी कॉन्सेप्ट क्लियर होते हैं। जब आप NCERT पढ़ेंगे तो ये बातें बहुत अच्छे से समझ में आएंगी। तो अतः बिंदु आर की कोई प्रासंगिकता नहीं है। माना क्यू जीरो को पी से क्यू तक ले जाने में किया गया कार्य डब्ल्यू पी क्यू, तो W P Q equal to क्या होता है, पहले यहाँ पर है तो इसके इसके कारण कार्य होगा, तो W equal to one upon four pi epsilon naught Q into Q zero होगा। फिर इसके इसके बीच में कार्य के कारण होगा, तो यहाँ पर होगा W equal to one upon four pi epsilon naught Q into Q zero. तो ये फोर सेंटीमीटर है और ये थ्री सेंटीमीटर, तो इसको ध्यान देना। तो इसको देखते हैं।
देखिए इस बिंदु पर अगर हम इसको R1 मान लें और ये दूरी को R2 मान लें, इसको R2 और इसको R1, तो W equal to हो जाएगा one upon four pi epsilon naught, ये Q मान लें तो Q into Q zero, ये Q zero है यहाँ पर माना गया है, अपान आर वन हो जाएगा। ये W1 हो अगर ये W2 हो तो one upon four pi epsilon naught, फिर Q into Q zero, क्योंकि यही तो यहाँ पर आ रहा है, Q into Q zero upon R two हो जाएगा। अब ये are to है, अब अगर कॉमन इनका निकालना हो तो दोनों जुड़ जाएंगे, W one plus W two, तो ये हो जाएगा, ये कॉमन हो जाएगा one upon four pi epsilon naught common हो जाएगा, तो ब्रैकेट में कितना बचेगा, ये Q into Q zero भी कॉमन हो जाएगा, Q into Q zero, तो ब्रैकेट में बचेगा one upon R one plus one upon R two, ये हो जाएगा। लेकिन चूंकि एक आवेश निगेटिव है तो यहाँ निगेटिव साइन आ जाएगा, तो निगेटिव के कारण अगर यहाँ अंदर निगेटिव होगा तो ये पहला निगेटिव हो जाएगा, तो इसको हम उल्टा करके one upon R two minus R one लिख सकते हैं। तो one upon four pi epsilon naught, इसको Q into Q zero लिख सकते हैं, तो ये one upon R two minus one upon R one होगा, क्योंकि ये पूरा माइनस का अंदर गुणा होगा। तो वही चीज़ देखिए यहाँ लिखी गई है। ध्यान दीजिए, जब बल हो तो दो आवेशों की बात होगी, जब ऊर्जा हो तो दो आवेशों की बात होगी, जब विभव यानी पोटेंशियल हो तो एक ही आवेश की बात होगी, जब विद्युत क्षेत्र होगा तो एक ही आवेश की बात होगी। फार्मूले में है ऐसा। अब यहाँ पर ऊर्जा है तो दो आवेश आ जा रहे हैं। तो अब देखिए यहाँ पर डब्ल्यू पी क्यू हो गया, इसका मान होता है nine into ten power nine newton metre square per coulomb square into Q one हमारा क्यू जीरो है eight into ten power minus three, और क्यू, क्यू जीरो ये घूम रहा है जो ये है माइनस वाला, और क्यू ये है, और ब्रैकेट में are to कितना है, ये फोर सेंटीमीटर है, तो one upon four into ten power minus two metre होगा, minus one upon R one हमारा ये थ्री सेंटीमीटर, तो one upon three into ten power minus two metre होगा। वन अपान देखिए मीटर में है कर दिया, तो ये डब्ल्यू पी क्यू सॉल्व किया गया जब पूरा, तो ये निकल के आ गया हमारा W P Q equal to one point two joule. अतः अभीष्ट कार्य कितना होगा? वन पॉइंट टू जूल। अब ये सॉल्व अपने से कर लीजिएगा। तो इस प्रकार से हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अब क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन में देखिए क्या कह रहा है कि बी भुजा वाले एक घन के प्रत्येक शीर्ष पर क्यू आवेश है। इस आवेश विन्यास के कारण घन के केंद्र बिंदु पर विद्युत विभव तथा विद्युत क्षेत्र ज्ञात कीजिए। तो घन का जो केंद्र बिंदु है, यहाँ पर विभव यानी पोटेंशियल और इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना। तो घन का केंद्र बिंदु का मतलब बीचों बीच जो हवा में रहेगा वो बिंदु। तो ज़ाहिर सी बात है कि इस केंद्र बिंदु को अगर हम निकाल लिए इस घन से, तो चूंकि सब में आर आएगा, विद्युत क्षेत्र निकालेंगे तो भी आर आएगा वन अपान आर स्क्वायर, और विभव निकालेंगे तब भी आर आएगा, वन अपान आर होता है उसमें। तो आर का मतलब होता है जिस आवेश के कारण हम निकाल रहे हैं विभव या विद्युत क्षेत्र, तो जहां निकाल रहे हैं तो उस आवेश से वहां तक की ये दूरी होती है। तो ये केंद्र बिंदु है घन का। तो पहले घन का केंद्र बिंदु निकालें, अब उसको कैसे निकालेंगे? तो ज़ाहिर सी बात है हम एक काम करें कि ये देखिए ये घन है, घन यानी क्यूब, क्यूब की सारी भुजाएं बराबर होती हैं और सारी भुजाएं बराबर। तो हम लोग क्या करें कि पहले यहाँ से यहाँ से इस त्रिभुज की बात करें, इस ट्रायंगल की। तो अगर इस ट्रायंगल की बात करें तो ये भुजा बी है, ये भुजा बी है, तो ये निकल आएगी पाइथागोरस प्रमेय से। जब ये निकल आए जाए, ये निकल आएगी तो ये भुजा हमको प्राप्त हो जाएगी। जब ये भुजा प्राप्त हो जाएगी तो ये वाले ट्रायंगल की बात करेंगे, ये वाले इस ट्रायंगल की बात करेंगे, तो ये भुजा हमें प्राप्त है, इसको हमने प्राप्त कर लिया, तो ये भुजा हमको प्राप्त हो जाएगी। जब ये भुजा प्राप्त हो जाएगी तो ये इस कोने से उस कोने तक है, तो इसका जो मध्य बिंदु होगा यही ओ है, यहीं पे बात हो रही है। ध्यान दीजिए, इसको ऐसे समझिए कि आप कमरे में बैठे हैं और एक लाठी ले आइए या बांस का डंडा ले आइए और एक कॉर्नर पे किनारे पे ऊपर टच करिए और एक किनारे पे नीचे, जो एक दूसरे के अपोजिट हो, तो जो मध्य बिंदु होगा उस डंडे का वहीं पर क्यूब का या कमरे का केंद्र बिंदु होगा। तो वहां की बात कर रहा है, ध्यान दीजिए इसको अच्छे से। तो देखिए पहले इसको निकालते हैं केंद्र बिंदु। तो पहले हम इस त्रिभुज की बात करेंगे अगर, तो हम ये त्रिभुज में ये हमको प्राप्त हो जाएगा। हमको ये प्राप्त करना है तो पहले ये प्राप्त हो जाए, तो ये प्राप्त हो गई तो ये प्राप्त ही है, तो ये प्राप्त हो जाएगी पाइथागोरस से, क्योंकि ये कोण नब्बे डिग्री है। तो अब देखते हैं, तो घन की भुजा बी है, अतः घन के प्रत्येक शीर्ष पर आवेश क्यू दिया गया है। अब पृष्ठ ए बी जी एच का विकर्ण एच एफ एच बी ए बी जी एच, ये पृष्ठ है एक घन का सरफेस, तो इसका विकर्ण ये है एच बी। इसको कैसे निकालेंगे, ये कोण 90 डिग्री है तो इसका वर्ग इसका वर्ग इसके वर्ग के बराबर होगा। तो जब रूट कर देंगे तो दोनों इसका वर्ग प्लस इसका वर्ग अंडर रूट में आ जाएगा। जब इसको निकालेंगे वर्ग हटा के तो रूट हो गया, तो ये आ गया बी रूट टू, क्योंकि ए बी स्क्वायर भी बी स्क्वायर होगा, ए एच स्क्वायर भी बी स्क्वायर है, क्योंकि सारी भुजाएँ बराबर है, क्योंकि घन है। अब देखें, अब घन का विकर्ण, अब घन का विकर्ण एच सी, अब ये एच सी की जब बात करेंगे तो ये हमको प्राप्त हो गया और ये प्राप्त है, तो इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर बराबर इसका स्क्वायर होगा। तो जब इसका स्क्वायर हटेगा तो रूट लग जाएगा, तो एच सी बराबर रूट ये square H B square plus B C square, तो H B square plus B C square. अब एच बी स्क्वायर हमारा B square plus B square आया था रूट में, यहाँ देखिए ये, तो इसको डायरेक्ट रखा है, इसको नहीं रखा है। तो यहाँ पर देखिए अंडर रूट दो बार B square plus B square plus ये भी बी है तो बी स्क्वायर ये हो गया, तो ये आ गया बी रूट थ्री। तो एच ओ बराबर ओ सी बराबर B root three by two आ गया, एच ओ बराबर ओ सी बराबर B root three by two. अब ये देखिए जो आ गया हमारे पास, अब ये एच ओ जो आया, एच ओ इस पूरे एच सी का आधा है, इसीलिए बटे दो कर दिया एच सी का। अब यही केंद्र बिंदु होगा। अब देखिए इसी प्रकार कह रहा है कि H O, O C, O B, O D, O A, O F, O E सब बराबर होंगे, तो वही सबको बराबर करके लिख दिया root three by two B. अब यही केंद्र बिंदु होगा, यहीं पर हमको निकालना है। तो अब विभव निकालेंगे तो भी यही दूरी रहेगी, अब आवेश तो सब जगह बराबर है, विद्युत क्षेत्र निकालेंगे तो भी यही दूरी रहेगी, आवेश तो सब में बराबर है। अर्थात घन के प्रत्येक शीर्ष की उसके केंद्र से दूरी कितनी हो गई, root three by two B. सबके केंद्र में पड़ेगा, इसके भी, इस भुजा के भी, इसके भी, इसके भी, इसके, इसके सबके। तो आप देखिए अब एक एक करके निकालेंगे। अतः ओ से प्रत्येक आवेश की दूरी कितनी हो गई, root three by two B. अब माना ओ पर विभव वी तथा विद्युत क्षेत्र ई है, तो विभव वी बराबर कितना होगा, अब एक के कारण निकालें और फिर उसमें छह का गुणा कर दें या छह का छह को जोड़ दें, तो यहाँ पर देखिए v बराबर one upon four pi epsilon naught, सब का योग कर दिया, छह है, क्यों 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 छह नहीं आठ है, आठ है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ कोने होते हैं घन में, तो आठ है। तो ये one upon four pi epsilon naught common हो जाएगा, आई बराबर वन से लेकर के एन तक, और R one Q R I Q I मतलब इनिशियल, तो ई बराबर one upon four pi epsilon naught I one से लेकर के एन तक। अब देखिए ये वोल्टेज में आर रहेगा और विद्युत क्षेत्र में आर स्क्वायर रहेगा, तो ये स्क्वायर हो गया। तो V बराबर one upon four pi epsilon naught, अब सबका जोड़ होगा आठ होगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो ये हो गया V बराबर one upon four pi epsilon naught. Q upon O A भी हमारा इतना ही है, B root three by two, ये भी उतना ही, ये भी, तो सबका क्रम करके आठ बार लिखना है। तो ये V बराबर आ गया one upon four pi epsilon naught. अब ये हो जाएगा B root three by two नीचे है तो टू ऊपर चला जाएगा, तो टू क्यू हो गया और बी रूट थ्री नीचे रह जाएगा और आठ बार है तो आठ का गुणा कर दिया आठ बार जोड़ने से, क्योंकि सब एक ही है। तो v बराबर आ गया सोलह क्यू बटे बी रूट थ्री और one upon four pi epsilon naught तो रहेगा ही। तो ये v की वैल्यू आ गई हमारे पास सॉल्व करने पे four Q upon root three pi epsilon naught B. अतः ओ से प्रत्येक शीर्ष पर आवेश के कारण विपरीत शीर्षों का विद्युत क्षेत्र परिमाण में समान परंतु दिशा में विपरीत है। अब देखें, ये तो विभव की बात हो गई। अब अगर विद्युत क्षेत्र की बात करें तो इसको ध्यान से समझिए। अगर हम विद्युत क्षेत्र की बात करेंगे तो इस आवेश की बात करेंगे तो यहाँ पर इसके विपरीत दिशा में होगा, क्योंकि विद्युत क्षेत्र रेखाएँ धनावेश के कारण बाहर को निकलती हैं, तो इस बिंदु से बाहर को जाएगा। अगर इसकी बात करें तो इससे इधर को बाहर को जाएगा, अगर इसकी बात करें तो इससे इधर को बाहर जाएगा, अगर इसकी बात करें तो इससे इधर को बाहर जाएगा, अगर इसकी बात करें तो इससे इधर को बाहर जाएगा, अगर इसकी बात करें तो इससे इधर को बाहर जाएगा। इसी प्रकार सब एक दूसरे को, क्योंकि सब क्यू क्यू है तो बराबर विद्युत क्षेत्र है और एक दूसरे के विरोध में है तो बराबर और विरोध में है तो एक दूसरे को कैंसिल कर देगा, क्योंकि विद्युत क्षेत्र सदिश राशि है। तो दिशा उल्टा है तो जोड़ेंगे तो माइनस हो जाएगा, दिशा उल्टा होने से तो एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, यानी इस केंद्र बिंदु पर विद्युत क्षेत्र क्या होगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि सब एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर लिखा है कि विपरीत शीर्षों पर विद्युत क्षेत्र परिमाण में समान परंतु दिशा में विपरीत है, जैसे ए एवं एफ, बी एवं ई। ए एवं एफ एक दूसरे के विपरीत है तो ये एक दूसरे के प्रभाव को कैंसिल कर देंगे। बी एवं ई, बी एवं ई एक दूसरे के प्रभाव को कैंसिल करेंगे। ई और सी, तो ई और सी एक दूसरे के प्रभाव को कैंसिल करेंगे। इसी प्रकार मतलब बी और ई और सी एवं एच, सी एवं एच एक दूसरे के प्रभाव को, डी एवं जी, डी एवं जी एक दूसरे के प्रभाव को कैंसिल कर देंगे, क्योंकि समान और विपरीत भी हैं। अतः विद्युत विभव four Q upon root three pi epsilon naught B है तथा आवेशों की सममित के कारण यानी सिमेट्री के कारण, यानी सब बराबर और बराबर दूरी पे हैं, पर कुल विद्युत क्षेत्र शून्य है, तो विद्युत क्षेत्र शून्य हो जाएगा। यही हमारा आंसर हो जाएगा।
तो इस प्रकार से क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करते हैं और इसी तरह सॉल्व करना चाहिए। अब आ जाता है क्वेश्चन नंबर चौदह। तो इसकी स्टडी हम लोग अगले लेक्चर में करेंगे। आज बस यहीं तक।